भाई फिर से करेंगे mini GL, all mini GL पे कब्जा हम लोग पाकिस्तान वर्सेस कनाडा के मुकाबले में भी। कल आपने देखा, परसों देखा, तरसों देखा, डेली का डेली क्या हो रहा है रिजल्ट आपके। सबसे पहले ये नाइट का है मेरे भाई, यहाँ पर 11% विनिंग में 1000 ले गया। मिनी जीएल के करीब वन साइडेड हम लोगों ने विन किया। तो मेरे भाई टीम क्या रही, कोई आसपास नहीं, हालांकि कैप्टन ने वर्क नहीं किया, कोई बात नहीं। ये हम लोग का डिफरेंशियल पिक, लोग रीजा हेनरिक्स को लेकर आए थे, हम लोगों ने मिलर को लेकर आए। टी हसन साकिब यहाँ पर जीएल का ट्रम्प कार्ड रहा, साथ में महाराज की जय हो। वन साइडेड विन किया, कोई आसपास नहीं था। तो मेरे भाई एक मुकाबला विन करने से कोई बड़ा आदमी नहीं हो जाता। तो यहाँ से आप देख सकते हो पाकिस्तान का मुकाबला किस प्रकार से गया था। हार्दिक पांड्या कैप्टन, जसप्रीत बुमराह, भाई लगभग ऑलमोस्ट ड्रीम टीम। 20 टीम बनाया, जितना भी टीम बनाया सब में आपको यही नजर आएगा, सेम कैप्टन बीसी, मजेदार मैच। यहाँ पर भी हम लोगों ने वन साइडेड गया, फुल रोक। देख सकते हो ऑल मिनी जीएल 29 में पाँच हज़ार पच्चीस सौ ले गया, 9 रुपये में भाई यहाँ से 5000 ले जाना बड़ी बात है। 49 रुपये में 1 लाख ले गया। क्या है पाकिस्तान वर्सेस इंडिया का जबरदस्त मुकाबला। इनके अलावा दोस्तों नीदरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका का टीम ले लो, यहाँ पर भी देखो हम लोगों ने अल्ट्रा क्लीनशिप किया, कैप्टन वो वर्तमान नोटजी, यानी लगातार अच्छा जा रहा है ना, सारा दिखाने की हमें नहीं लगता है जरूरत है। तो मेरे भाई ऐसे करके विनिंग हो रहा है, तगड़ा विनिंग। मार्क आडिर सी यंग फिर से देखो, यानी कि लगभग सारे मैच हमारा अच्छा जा रहा है, बहुत अच्छा जा रहा है भगवान की कृपा से। उम्मीद करेंगे पाकिस्तान वर्सेस कनाडा में और हम लोग बवाल तरीका से विनिंग करें। तो मेरे भाई पाकिस्तान वर्सेस कनाडा का मुकाबला हमारे साथ खेल रहे हो और प्रॉफिट करने की ओर देख रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहीं पे मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूं, तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। जी हाँ मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको छप्पन पॉइंट छः के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा लिंक, या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो था वहां पर होगा लिंक। ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक 84 रहेगा, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल छप्पन हज़ार प्लस वाले पे आओगे, बिल्कुल फ्री में टीम वगैरह हर चीज़ लेकर जाओगे। मेरे भाई मुकाबला कहाँ खेला जाएगा, एक नज़र इस पे डालो, न्यूयॉर्क। ये पिच जो है हम लोगों की लक्की साबित है, इनके अनुकूल टीम हम लोग बनाते हैं, टीम वन साइडेड जाती है। क्या होगा, कनाडा की टीम देखकर लग रहा होगा लोगों को कि कमज़ोर है। भाई रुको, कनाडा की गेंदबाजी अटैक आप देखे हो, देखे हो तो कमज़ोर मत बोलना। पाकिस्तान यूएसए के खिलाफ भी हार के आया है, इंडिया के खिलाफ जहां पर आसानी से विन होता वहां हार कर आया है। तो आप कनाडा को कैसे बोल सकते हो मेरे भाई, इन्होंने आयरलैंड जैसे मजबूत टीम को भी हराया है, इनके जरिए मजबूत टीम है आयरलैंड।
तो पाकिस्तान को भी हरा दे तो इसमें चौंकना नहीं है। हाँ पाकिस्तान मजबूत है ये तो सबको पता, लेकिन भाई मजबूत सब दिन रहेगा ये कोई गारंटी नहीं ले सकता। अब देखो कनाडा ने यहाँ पर क्या करके आ रहा है। कनाडा की तरफ देखा जाए आयरलैंड के खिलाफ पहले ये विन करके आया, एक सौ सैंतीस रन भाई इस पिच पे इन्होंने ही बनाया, किसी के बस की बात नहीं है कि एक सौ सैंतीस बना दे, चाहे इंडिया हो चाहे जो टीम हो। इस पिच पे एक सौ सैंतीस रन किसी बड़े बड़े टीम ने, साउथ अफ्रीका लगभग सारे मैच खेले, श्रीलंका खेला, पाकिस्तान खेला, इंडिया खेला, लेकिन कनाडा ने एक सौ सैंतीस बनाया। गेंदबाजी अटैक बुरा नहीं था आयरलैंड का। निक किर्टोन भाई गजब का प्लेयर है, रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। एस मुफा विकेट कीपर ने भी योगदान दिया, बस टीम अच्छा स्कोर पे चला गया। गेंदबाजी के साना, यह मुकाबला वन साइडेड हम लोगों ने विन किया था। के साना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। जे गोर्डन ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इनकी गेंदबाजी देखोगे ना ऐसा लगेगा किसी बड़ी टीम का गेंदबाज है भाई। जुनैद सिद्दीकी क्वालिटी स्पिनर है, लेकिन स्पिनर को थोड़ा कम मदद है, तो इनको देखते हुए हम लोग जीएल पे ट्राई करेंगे। साद बिन जफर एक ऐसा ऑलराउंडर है जो कनाडा टीम का बहुत टाइम से हिस्सा है और बहुत मज़ेदार प्लेयर है, तो स्पिनर है, इनको पिक करना बनता है क्योंकि बल्ले से भी योगदान दे सकता है। डी हेलीगर भाई इनका गेंदबाजी अटैक देखो, मीडियम फास्ट गेंदबाजी करता है, लेकिन इनका लाइन लेंथ देखोगे ना लगेगा कि इस बार विकेट ले जाएगा, इस बार ले जाएगा। साथ में बल्लेबाजी ये भी जानता है। अब आते हैं पाकिस्तान, मोयो मोयो हो गया यहाँ पर देखोगे एक सौ उन्नीस रनों के अंदर इंडिया को ऑल आउट कर दिया। पाकिस्तान को लगा तेरी के आज तो मैं आसानी से विन करूंगा। शुरुआत भी ठीक ठाक रहा, रिजवान का केज ड्रॉप हुआ, वहां पर बाबर आजम रिजवान मजे से खेल रहा था, आसानी से मैच कहीं फंसा हुआ नजर ही नहीं आ रहा था। फिर मोड़ आया वहां पर जहां से ये उबर नहीं पाए। नसीम शाह तीन विकेट लेके इंपॉर्टेंट रहेगा, मोहम्मद आमिर भी इंपॉर्टेंट रहेगा, शाहीन शाह अफरीदी, हरीश रो, ये चार इतना इंपॉर्टेंट रहेगा कि चारों को कैप्टन वीसी भी दे सकते हो, वैसा इंपॉर्टेंट रहेगा। अब ट्रम्प कार्ड यहाँ से इमाद वसीम को हमने लास्ट मैच में पिक किया, ठीक ठाक पॉइंट दे के गया भाई, अड़तीस पॉइंट दे गया, तीन ओवर इन्होंने डाला, दो केज भी पकड़ा और अठारह उन्नीस भी कर गया। ऐसे पिच पे अठारह उन्नीस रन भी वन साइडेड विन करने के लिए काफ़ी रहता। तो ये यहाँ से समझ में आ गया। अब चलिए कुछ नहीं देखना, आप कॉम्बिनेशन न्यूयॉर्क को माइंड में रखते हुए तो मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी शानदार तरीका से। अब चलिए यहाँ चीज़ों को समझते हैं। विकेट कीपिंग में रिजवान से बढ़िया कोई नहीं होना चाहिए, वैसे रिस्क लेने का तो बहुत कुछ ले सकते हो, इस मुफा को भी पिक कर सकते हो, यू खान के ऊपर भी जा सकते हो, लेकिन एक विकेट कीपर रिजवान, एक बल्लेबाज भैया बाबर आजम ही होना चाहिए। दूसरा बल्लेबाज में फ़खर जमान का नाम आता है, बुरा नहीं है, अच्छा है। तीसरा में एन किर्टोन का भी नाम आएगा कनाडा की तरफ से, बाएं हाथ का बल्लेबाज। खेलने का इनका टेक्निक देखोगे ना, देख के मजा आ जाएगा, गजब खेलता है, गजब।
बाकी ये जॉनसन, ये धैलीवाल, ये लोग को जीएल पे ट्राई करना। शादाब खान लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं किया, मैंने आसार भी लगाया था कि गेंदबाजी इनका होगा भी तो पिटाई पड़ेगी, और इन्होंने गेंदबाजी नहीं किया, पिक नहीं किया। तो इफ्तिकार अहमद पहले बल्लेबाजी में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि पहले बल्लेबाजी में बल्लेबाजी मिलने के चांस इनके हाई रहेंगे। डी हेलीगर यहाँ से साद बिन जफर, दोनों के दोनों बढ़िया ऑलराउंडर की सूची में आता है और दोनों इंपॉर्टेंट रहेगा। शाहीन शाह अफरीदी, एनसा, मोहम्मद आमिर, हरीश रऊफ, जे गोर्डन, के साना, जुनैद सिद्दीकी। अब यहाँ से इनको ड्रॉप करो पहले। कैप्टन वीसी का यहाँ पर देखो, सबसे पहले पाकिस्तान के ये चारों गेंदबाज कैप्टन वीसी का बहुत बढ़िया ऑप्शन रहेगा। वैसे जे गोर्डन, डी हेलीगर, के साना, इन तीनों के ऊपर भी जा सकते हो जब इनकी पहले गेंदबाजी आई इनकी टीम को तो। बाकी ये चार इंपॉर्टेंट रहेगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा हरीश रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, एन शाह, तब फिर मोहम्मद आमिर। अब एक प्लेयर जो ये आपको जीएल, मिनी जीएल, एसएल सब जितवाएगा। लग रहा है कि क्वालिटी स्पिनर कनाडा से बढ़िया कर पाएगा, लेकिन स्पिनर को थोड़ा कम मदद है, याद रखना। केशव महाराज ले गया विकेट, मैच लाइव आप देखे होंगे तो वो विकेट लिया नहीं, वहाँ पर कुछ उलटफेर भी हुआ था। साकिब अल हसन ने फुल ओवर नहीं कर पाया, स्पिनर को थोड़ा कम मदद है। जुनैद सिद्दीकी को आप ड्रॉप कर सकते हो। आपको लगता है पाकिस्तान मजबूत है तो इनके स्पिनर ले ले इमाद वसीम का, लेकिन हो सकता है इमाद वसीम कम ओवर डाले, शादाब खान ज़्यादा ओवर डाल जाए। कुछ बाएं दाएं का उलट फेर आया तो यहाँ से इफ्तिकार भी कुछ ओवर डाल सकता है। तो ये लॉजिकल एनालिसिस के तहत देखा जाए तो किनको पिक किया जाए, एक बड़ा पिक रहेगा। अब सेफ जाना चाहोगे तो यहाँ से फ़खर जमान हो गया, एन किर्टोन हो गया, पिक कर लोगे तो ये सेफ हो जाएगा, सौ परसेंट इनका बल्लेबाजी आएगा ही। लेकिन बल्लेबाजी करना टफ है तो गेंदबाज के ऊपर जाते हैं, लेकिन गेंदबाज के ऊपर जब जाते हैं तो गेंदबाजी भी फिक्स नहीं, कौन कितना ओवर डालेगा कौन नहीं डालेगा। तो ये लास्ट प्लेयर जो है वो मैं टेलीग्राम पे अपडेट करूंगा, लेकिन ये लास्ट प्लेयर एक एक बार करके रोटेशन करोगे तो फिर मजा आ जाएगा। इस मुभा को एक बार पिक कर ले, यू खान को एक बार पिक कर ले, दो टीम हो गया, एक बार इनको तीन टीम हो गया, एक बार इनको चार टीम। ऐसे करेंगे कैप्टन वीसी सेम रखकर, फिर कैप्टन वीसी रिवर्स कर देंगे, Haris Rauf captain, Shaheen Shah Afridi vice, फिर Haris Rauf captain N Shah vice, फिर एक एक रोटेशन करेंगे, Shaheen Shah Afridi captain vice N Shah, फिर एक एक प्लेयर रोटेशन करेंगे। इस बार एन शाह कैप्टन, एक बार वीसी हरीश रऊफ को, एक बार वीसी शाहीन शाह अफरीदी को, और फिर एक एक प्लेयर रोटेशन करेंगे। भाई चालीस टीम बन गया होगा जो मैंने दो मिनट में बातें बताई। तो हमारी बातों के अनुसार चलो मेरे भाई चलो, बड़ा अमाउंट चलकर आएगा आपका। डेली मिस हो रहा है बड़ा अमाउंट, घबराना नहीं है, छोटा अमाउंट तो आ रहा है, मिनी जीएल आ रहा है ना, तो घबराना नहीं चाहिए। फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। हमें नहीं लगता ज़्यादा कुछ जानकारी देने की ज़रूरत था, जो लगा मैंने दिया। अब सीधे कॉम्बिनेशन वाला ही वीडियो आएगा, वो स्टेट्स वगैरह इतने मैच में इनका रिकॉर्ड है, अब वो नहीं चलेगा। अब हम लोग world cup बहुत सारे मुकाबले देख लिए हैं, तो वो आंखों देखा हाल पे ही प्रेडिक्शन किया जाएगा। फिलहाल के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। आशा करता हूं भगवान की कृपा से हम लोगों का मैच अच्छा जाए, जैसा जा रहा है उससे भी और अच्छा जाए, इसी उम्मीद के साथ वीडियो को भी समाप्त करता हूं।